सील उडारियां की बात करें तो भाई शो में आ गया है गजब का ट्विस्ट यहाँ पर हमने आपको पहली बता दिया था कि तेजो जो है वो पुलिस बुला लेगी और यहाँ पर नाम वो फतेखा दे देगी जैसे की तेजो को जिस तरीके से जैस्मिन ने टॉर्चर किया और फतेख आकर तेजो को बचा लेता है और उसे हॉस्पिटल में एडमिट करा देगा लेकिन जैसे ही तेजो को होश आएगा तेजो जो है वो बहुत जादे गुस्से में आ जाएगी फतेख को अपने सामने देकर कहती है कि क्या अब तुम मुझे दुबारा मारना चाहते हो यहाँ पर तुम मेरे दुपटे से मेरा गर्दन दवा कर मारना चाहते हो यहाँ पर फतेख कहता है क्या बात कर रही हो तेजो तेजो को सारी आदास वापस आ गई है पुरानी बाते याद आ गई है ऐसे में उसे यह याद नहीं है कि किस तरीके से फते ने उसका इन दिनों ख्याल रखा था अब आपको बताते चले कि पुलिस आ चुकी है और पुलिस फते को पकड़ कर ले कर गई है जेल क्योंकि यहाँ पर तेजो संधुन यानि कि तेजो ने इल्जाम लगाया है फते के उपर गंभीर क्योंकि फते उसे मारना चाहता है ऐसे में फते जेल के अंदर जा चुका है पूरी के पूरी फैमली परिशान हो गई है शौक्ड हो गई है तेजो के इस बयान से देखना दिल्चस्प होता है कि शोव अब आग एक कौन सा नया मोड लेगा फिलाल के लिए बस इतना ही मनीशा सिनाग रिपोर्ट वर्क 23 न्यूज